Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और हम आपकी इंग्लिश की तैयारी के लिए जो लगातार वीडियो बना रहे हैं उसी क्रम में ये अगला वीडियो है। इससे पहले मैं आपकी हाफ ईयरली और क्वार्टरली एग्जाम के क्वेश्चन आंसर सोल्व करवा चुका हूँ, साथ ही साथ आपके क्वेश्चन बैंक के भी बहुत सारे मैं सोल्यूशन दे चुका हूँ। अब इसी क्रम में जो हम प्री बोर्ड के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर देख रहे थे उसका ये सेकंड वीडियो है और इससे पहले के क्वेश्चन हम देख चुके हैं, ये आप जानते हैं, यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया है। और अब उससे ये आगे ग्यारहवां प्रश्न देखिए क्या है। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और इन्हीं में से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इतनी बात पक्का है, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न है, why has the mother been compared the late winter's moon, कि माता की तुलना ठंड या शीत ऋतु के चंद्रमा से क्यों की गई है। माता कौन? लेखिका की माता जिनकी उम्र छियासठ साल है, ठीक है। तो उनकी तुलना, अ, जो शीत ऋतु का जो चंद्रमा होता है उससे क्यों की गई है। तो देखिए, the poet's mother is sixty six years old, कि कवयित्री या कवि की माताजी छियासठ साल, अ, बूढ़ी है, यानी कि उनकी उम्र है। Her shrunken ashen face resembles a corpse, और उनका सिकुड़ा हुआ चेहरा किसी लाश के समान दिखता है। रिजेंबल्स ए कॉप्स मतलब लाश के समान। She has lost her shine and strength of youth, वो अपने जवानी की चमक और शक्ति खो चुकी थी। Similarly the late winter's moon looks hazy and obscure, उसी प्रकार एक जो शीत ऋतु का जो चंद्रमा होता है वो भी इसी प्रकार अस्पष्ट और कमजोर दिखाई देता है। It too lacks shine and
तो बच्चों, पढ़ाई में Doubts आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे, घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है Doubtnut App। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड के अंदर अंदर आपको उसका Video solution मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप पूछिए अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी। अब चाहे आपका सवाल क्लास छठी से 12वीं, IIT-JEE या NEET का हो, या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या अन्य State Board का हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ Doubtnut App पर। साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास 9वीं से 12वीं, IIT-JEE और NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए रैंक 1। तो आज ही Doubtnut App इंस्टॉल करो, अपने सभी Doubts भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
स्ट्रेंथ, इसमें भी चमक और शक्ति की कमी होती है। The comparison is quite natural and appropriate, इस तरह से जो तुलना है बहुत ही स्वाभाविक है और उचित भी है, ठीक है। अब आगे देखते हैं।
What does the poet want for the children of the slums? कि कवि उन झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले बच्चों के लिए क्या चाहता है? तो देखिए, the poet wants that these children should also get good education. कवि चाहता है कि इन बच्चों को भी अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए एज अदर चिल्ड्रन गेट्स, जिस प्रकार दूसरे बच्चों को मिलती है। They should also get a bright future, और उनका एक भविष्य उज्जवल होना चाहिए। They should break the boundaries of their slums and experience a better life like a other people. कि वो भी इन झुग्गी झोपड़ियों की बाउंड्रियों को तोड़ दे और एक अच्छा जीवन एक्सपीरियंस करे जैसा कि दूसरे लोग करते हैं। ठीक है, तो यह भी इम्पोर्टेंट है और इससे पहले हाफ ईयरली एग्जाम में भी आया था। अब अगला प्रश्न है, what will counting up to twelve and keeping still help us to achieve? कि बारह तक गिनना और शांत रहना क्या प्राप्त करने में हमारी हेल्प करता है? तो देखिए, counting up to twelve and keeping still gives us time to introspect ourselves. कि बारह तक गिन गिनना और शांत रहना, इससे हमें एक समय मिलता है अपने आत्मनिरीक्षण का। इन दिस वे, इस प्रकार, we can recuperate our energy and restart our activities with fresh energy and zeal. और इस प्रकार हम हम हमारी ऊर्जा को फिर से इकट्ठा कर लेते हैं और एक नए उत्साह के साथ किसी भी कार्य की शुरुआत करते हैं। ठीक है, इसलिए बारह तक गिनना और शांत रहना। फिर अगला प्रश्न है, list the things of beauty mentioned in the poem a thing of beauty. कि उन वस्तुओं की सूची बनानी है जो सुंदर है और जिनका जिक्र a thing of beauty poem में हुआ है। तो देखिए, इसका उत्तर है, according to the poet there are numerous things of beauty that helps help us forget our sorrows. कि कवि के अनुसार ऐसी कई सुंदर वस्तुएँ हैं जो हमें हमारे दुख को भुलाने में मदद करती हैं। These are the sun, the moon, old and young trees. यानी कि ऐसी कौन कौन सी वस्तुएँ हो गई, सूर्य हो गई, चंद्रमा हो गए, छोटे बड़े पेड़ हो गए जो आपको छाया प्रदान करते हैं या फिर किसी भेड़ को छाया प्रदान करते हैं। डैफोडिल्स के फूल हो गए, क्लियर स्ट्रीम्स ऑफ रिवर्स, छोटे छोटे नदी के झरने धाराएँ हो गई, गुलाब हो गए, मस्क रोजेज जंगल में, या फिर किसी बहादुर व्यक्ति की कहानी भी आपके लिए अच्छा काम करती है। ठीक है, तो ये सारी वस्तुएँ क्या हैं, सुंदर है, जिनका जिक्र ए थिंग ऑफ ब्यूटी में हुआ है। ठीक है।
अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए अगला प्रश्न है, What was the plea of the folk who had put up the road side stand? कि, अ, जिन लोगों ने रोड के साइड में दुकान लगाई है उनकी क्या प्रार्थना थी? तो देखिए, ए, the rural folks pleaded pathetically for some customers to stop by and buy some of their goods. कि ग्रामीण लोग हैं कुछ जिन्हों जो हमसे प्रार्थना करते हैं बहुत ही पैथेटिकली, सहानुभूतिपूर्वक, कि कुछ कस्टमर आए, वहाँ रुके और कुछ सामान खरीदें। ये वही लोग हैं जिन्होंने वहाँ पर दुकान लगाई हुई है। City folk used to pass by on this road, कि शहर के लोग इस रोड से गुजरते हैं। And hence the rural folk set up the road side stand, इसलिए कुछ ग्रामीणों ने यहाँ पर दुकान लगा दी। To attract their attention and sell their goods, ताकि शहर वालों का थोड़ा सा ध्यान इधर आए और ये अपना सामान उनको बेच सके। तो उनकी सिर्फ यही प्रार्थना है कि उनसे कुछ सामान ले लिया जाए। ठीक है, अब आगे देखते हैं। Answer the following question in about thirty words. ये भी छोटे ही प्रश्न है। What did the royal infant grow up to be, कि राजकुमार बड़ा होकर क्या बना, या फिर ये जो, अ, शाही शिशु था, इन्फेंट मतलब शिशु, वो बड़ा होकर क्या बना। तो देखिए, the royal infant grew up into a tall strong young man, कि ये छोटा सा जो शाही शिशु है ना, ये एक मजबूत और ऊँचा व्यक्ति बड़ा होकर के बना। He was brought up in the English environment, उसको टोटली अंग्रेजी वातावरण में ही रखा गया, पालन पोषण किया गया उसका। He drank, he drank milk of a white cow, उसने अंग्रेजी गाय का ही दूध पिया और उसका ध्यान भी एक इंग्लिश नानी के द्वारा रखा गया, अंग्रेजी दाई के द्वारा। ठीक है, was taken care of by an English nanny, tutored in English by an English man, और उसकी शिक्षा दीक्षा भी अंग्रेजी में ही हुई, वो भी अंग्रेज के द्वारा। And saw only English film, और उसने फिल्में भी अंग्रेजी ही देखी है सिर्फ। At the age of twenty he was declared the king, और बीस साल की उम्र में उसको राजा घोषित कर दिया गया। अब देखते हैं अगला प्रश्न हम। अगला प्रश्न है, who was doctor Sadao, doctor Sadao कौन थे, वेयर वाज his house, और उसका घर कहाँ स्थित था। ठीक है, तो देख लेते हैं इसको। तो देखिए, डॉक्टर सदाओ एक जापानी सर्जन और साइंटिस्ट थे। ठीक है, doctor Sadao Hoki was a जापानी सर्जन एंड साइंटिस्ट। ठीक है, हॉकी उनका सरनेम है, ठीक है, और वो सर्जन भी है और साइंटिस्ट भी थे जापान के। He lived with his wife Hana, उनकी पत्नी का नाम हना और उनके दो बच्चे। वो जापान के एक समुद्री किनारे पर रहते हैं। His house was located on the sea coast, मतलब उनका जो घर था वो एक समुद्र किना-, किनारे पर बसा हुआ था, जहाँ पर उन्होंने अपना पूरा, अ, बचपन जो है क्या किया है, व्यतीत किया है। तो इस वीडियो में यहीं तक, इससे अगला वीडियो हम रात को रिलीज करेंगे। Thanks for watching this video.